जब मैं लोगों से बात करता हूँ कि आप अपने बच्चों को भी योग्य बनाइए, कलेक्टर बनाइए, जज बनाइए, ऐसा अधिकारी बनाइए जो समाज में कुछ दे सके। सिर्फ धन कमाने के लिए पैदा नहीं हुए हैं हम, इस बात को ध्यान रखना होगा। मैं आपको याद दिलाता हूँ और मुझे भी याद आती है, मैं केरल की यात्रा में था तो हमारा एक विद्यार्थी हमसे मिलने आया। तो हालाँकि वो विद्यार्थी यदि सुन रहा होगा तो उसे इस बात का आभास हो जाएगा। तो उस विद्यार्थी से मैंने पूछा, काफ़ी समय बाद मुलाकात हुई थी हमारी, और मैंने कहा भैया क्या तैयारी चल रही है आपकी, आगे क्या योजना है, क्या बनना है? तो बोले आचार्य जी मुझे पायलट बनना है। मैंने कहा पायलट ही क्यों? तो उसने कहा पायलट की पेमेंट बहुत अच्छी होती है। तो मुझे थोड़ा सा कष्ट हुआ कि आज का हमारा जो युवा है वो पेमेंट के पीछे भाग रहा है, जबकि उनके परिवार में सब लोगों के पास में आर्थिक रूप से कहीं ना कहीं मजबूती है। चूँकि उस बच्चे का नाम नहीं लेना चाहूँगा, भविष्य में ज़रूरत पड़ी तो उसको सामने खड़ा करूँगा मैं। और मैंने कहा कि ये बताओ भैया कि आप पायलट बन के कितने लोगों का भला कर पाओगे और आपको कितने लोग जानेंगे? तो बोले पेमेंट तो अच्छी मिलेगी ना। मैंने कहा नहीं, मैं जो पूछ रहा हूँ वो बताओ आप। तो उन्होंने कहा कि बात तो सही है। मैंने कहा आपके पिताजी भी कहीं ना कहीं कमा रहे हैं, आपके भाई हैं, आपकी बहन है, सब लोग कमा ही रहे हैं। आप ऐसा क्यों नहीं करते कि आपको पेमेंट भी मिले और आप लोगों का हित भी कर सको, लोगों के हित के बारे में सोच भी सको। तो बोले आप बताइए। तो मैंने कहा मेरे बता देने से तो कुछ नहीं होगा, लेकिन मेरी ऐसी इच्छा है कि आप यदि कुछ बनना चाहते हो तो एक कलेक्टर बन के बताओ, क्योंकि आप मेहनत तो कर ही रहे हो। तो बोले हाँ। तो मैंने कहा यदि कलेक्टर बन जाओगे तो आप कुछ नहीं तो आपके पास में एक ज़िले की बागडोर होगी और आप एक ज़िले का कल्याण कर सकोगे यदि एक ईमानदार और पवित्र व्यक्ति बन जाओगे। क्योंकि मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि आप चाणक्य और चंद्रगुप्त बनो, क्योंकि चाणक्य और चंद्रगुप्त का नाम लेना थोड़ा सा लोग चाहते तो हैं, लेकिन चूँकि क्या है वो ईमानदारी वाली श्रेणी में आ जाएँगे, इसलिए लोग ये नहीं चाहते कि हमारे बच्चे ईमानदार बने। लोग ये चाहते हैं कि हमारे बच्चा अच्छी सैलरी लेकर घर आए, अच्छी बड़ी गाड़ी हो, जिस गली से हमारा बच्चा निकले उस गली से सिर्फ हमारे बच्चे को नहीं, हमारे बच्चे की खरीदी हुई गाड़ी को लोग देखें।
कि ये जो है सबसे महँगी गाड़ी लेके हमारा बेटा शहर से लौटा है, विदेश से लौटा है। अब कुछ लोगों की इच्छा हुई कि हमारा बच्चा खूब कमाए, खूब बढ़े, तो ईश्वर ने उनकी इच्छा पूरी की, उस बच्चे को विदेश में ले जाके सेटल कर दिया। अब वो बच्चा चाह के भी आपके पास समय नहीं दे पा रहा है, क्योंकि अब विदेश में इतना काम होता है, इतनी जिम्मेदारियाँ होती हैं कि वो व्यक्ति अब अपने माता पिता को ना तो वहाँ ले जा सकता, क्योंकि उसके माता पिता वहाँ की स्थितियों से वाकिफ़ नहीं हैं, वहाँ के रंग ढंग में रंग नहीं पाएँगे, इसलिए उसको वहाँ ले जाने में कहीं ना कहीं असुविधा महसूस होती है, या वो ले जा के रख सकता है तो उसका परिवार जो है अब वो कहीं ना कहीं साथ नहीं दे पा रहा है। उसकी पत्नी है, उसके बच्चे हैं, उसकी पत्नी और बच्चे को अब मॉडल फादर मदर चाहिए। यदि उनके घर में कोई रिलेशनशिप वाला आ भी जाता है तो वो उनके पास में समय नहीं दे पाते हैं। या तो उनको होटल में रुका दिया, उनके खाने पीने की व्यवस्था कर दी, मतलब पूरा खेल जो है चारों तरफ का होके अब एक पेमेंट तक और पैसे तक ही सीमित रह गया है कि आप आए हैं तो एक काम करिए, होटल में रुक जाइए, मैं पेमेंट कर दूँगा, आप होटल में फ़ोन कर दीजिए क्या खाना है आपको, मैं पेमेंट कर दूँगा। और बस बात वहीं आके रुक जाती है कि आप उसके साथ समय नहीं दे पा रहे हैं। तो यदि वो कोई पुराना रिश्तेदार होगा आपका तो वो कहेगा कि भैया अब मेरे बच्चे के पास या मेरे रिश्तेदार के पास समय नहीं है, तो अब रहना ठीक नहीं। अच्छा, यदि आधुनिक युग का व्यक्ति है तो उसके पास खुद भी समय नहीं है। तो अब आजकल शादियाँ हो रही हैं, आप देखिए शादी में एक घंटे की शादियाँ होती हैं और उस एक घंटे की शादी में डेढ़ सौ करोड़, दो सौ करोड़, दस करोड़, पचास करोड़, पाँच करोड़ इतना खर्च हो जाता है। तो मेरा कहने का मतलब ये था कि हम अपने बच्चों को यदि चाहें तो चाणक्य और चंद्रगुप्त बना सकते हैं, लेकिन उस ज़माने के चाणक्य और चंद्रगुप्त बनाने के लिए माता पिता को भी कहीं ना कहीं उनके माता पिता जैसा बनना पड़ेगा, जो आज के माता पिता में देखने में नहीं आ रहा है। तो बस एक इतना निवेदन था कि अगर आप अपने बच्चों को कहीं कुछ बनाना चाहते हैं तो इतना करें कि बच्चे आपके समाज के किसी काम में आएँ, सिर्फ अपने काम के न रह जाएँ, क्योंकि अपने काम के यदि रह गए तो वो आपके काम के भी नहीं है, इस बात को आप मान लीजिए। यदि वो समाज के काम आएँगे, आप अपने बच्चे के अंदर ऐसे संस्कार पैदा करिए। लेकिन आज की शिक्षा प्रणाली देखिए, सरकारें भी जो हैं शिक्षा प्रणाली को लेके चिंतित नहीं हैं, वो सिर्फ ये चाह रही हैं कि आपके बच्चे से किताबें पढ़ते बनने लगे, उसका ज्ञान ना आए। ये रणनीति देखिए आप, आपको जानकर हैरानी होगी कि V I M P, I M P, question series ये क्या है, बच्चे को सिर्फ पास कराने के लिए।
ये बहुत बड़ा षड्यंत्र है और ये षड्यंत्र कोई और नहीं, हमारी सरकारें खेल रही हैं, जिनको हम समझ नहीं पा रहे हैं। सरकारें कोई भी हो सकती हैं, किसी पार्टी को लेके आप सरकार मत समझिए। ये ऊपर से एक षड्यंत्र है कि हमारे युवा पीढ़ी को जो योग्य नहीं होंगे, क्योंकि देखिए जो प्रश्न आप को मिल रहा है पूरी पुस्तक में, अब आपको कुल बीस प्रश्न दे दिए गए कि बीस प्रश्न आप याद कर लीजिए, बस आपको पास होना है। तो ये पास होने की होड़ है, पास होने की होड़ में चाणक्य और चंद्रगुप्त पैदा नहीं हो सकते, क्योंकि हमारा जो भारत देश जो विश्व गुरु था और अब जो है सिर्फ एक पहचान बनकर रह गया है कि विश्व गुरु की पहचान, तो अब हम विश्व गुरु नहीं बन पाएंगे, इस बात को ध्यान रखिए आप, और उसके जिम्मेदार आप होंगे और हम होंगे। लेकिन मैं तो कहीं ना कहीं इस संतुष्टि के साथ मैं रह लूँगा कि मैंने आपको जगाने का प्रयास किया था, लेकिन आप नहीं जागे, इस बात का आपको हमेशा कष्ट रहेगा। आपकी संतानें आपको झकझोरेंगी, आपको गाली देंगी कि आपने एक व्यक्ति ने यदि सही सलाह दी थी उस समय यदि आप भी जागे होते, मुझे भी जगाया होता तो आज हम कुछ कर पाए होते। तो इसलिए आप सभी से मेरा पुनः निवेदन है, प्रार्थना है, और आप इसको जिस एंगल से स्वीकार कर सकें बस स्वीकार करिए कि आपको अपनी संतानें योग्य बनानी है, ईमानदार बनानी है, भ्रष्ट नहीं बनानी है। दो पैसे कम कमा ले वो अच्छी बात है, लेकिन संस्कारी हो तो बहुत अच्छा रहेगा। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।